तो यहां से सबसे पहले हम एक new file ले रहे हैं और यहां से हम save करते हैं और इसका नाम रख रहे हैं, supposed to be, हम इसका नाम रख लेते हैं, myweb.html, यहां पे click करते हैं, shift के साथ one का button दमाएंगे, enter करेंगे, तो यह code auto generate करतेगा, ठीक है, और अब यहांच की जो classes हम देख रहे हैं, js, मतब जावा स्क्रिप्ट, how to access html element by id, ठीक है, अब यह होता क्या है, मिसाल के तोर पे, अगर आप यहां पे कोई भी html का element यूज कर रहे हैं, जैसे मैंने यहां पे एक div बनायवा है, और उसकी कोई id रखी हुई है, supposed to be, id मैंने क्या रखी हुई है, let's suppose मैंने उसका न graph और उसकी id मैंने रखी हुई है, यहां पे इसका मैंने आप रखा है, supposed to be my p नाम रख दिया मैंने इसका, अब होता यह है, कि जब आप इसके अिसके अझे रख कुछ भी data आपने लिख रुखा है, supposed to be, इहां पे आपने लिख रखा है hello, और यहां पे आपने लिख रखा ह यहाँ पर right button दबा के अपने browser पर इसको खुल लिया और यह आपको HTML का page आपको easily नज़र आ रहा है अब सवाल यहाँ पर यह है कि जब हम JavaScript का code करेंगे चाहे हों internal करें चाहे हों external करें तो क्या होता है जैसे आप script का tag लिखेंगे और वहाँ पर जाके आप type करेंगे document.write तो होगा यह कि जैसे ही आप यहाँ पर कोई भी string pass करेंगे supposed to be hello this is java script तो यहाँ पर हमने जैसे ही लिखा और semi funnel लगाया तो refresh करेंगे तो यह देखें इसके नीचे यह add हो गया अब मैं अगर इसको इस जगा पर add करना चाह रहा था तो यह कैसे possible है ठीक है अगर मैं इसको java script के tag को किसी html के element के अंदर display कराना चाह रहा था तो वो किस तरह possible है कि मैं इसके अंदर display कराना चाहता हूँ या इसके अंदर display कराना चाहता हूँ तो उसके लिए हम document.get element id का function पर इस्तमाल करेंगे अब यह काम कैसे possible है अब जहाँ hello लिखावा है वहाँ पर मैं लिखाना चाहूँगा वो line जो मैं चाहता हूँ तो उसके लिए मैं क्या करूँगा यहाँ पर यहाँ पर मैं लिखता हूँ document.get element by id यह function आपको यही मिल जाएगा इसका method और जैसे ही आप method लेंगे तो इसके आगे आपने दो brackets लगा रहे है फिर .innerHTML यह इसका दूसरा method यूज करना है इसके अंदर जो यहाँ पर लिखेंगे और फिर equal लगाके जो भी इसको string pass करना है वो आप यहाँ पर pass कर देंगे लिकिन यह तो इस command का structure है basically this structure में define क्या करना है जिस id के अंदर आपको यहाँ पर place करवाना है उसके लिए आपको इस id का नाम यहाँ लिखना होगा जैसे हम यहाँ पर single quotes में या फिर तो double quotes के अंदर उस id का नाम लिख सकते हैं मैं single quotes लगा रहा हूँ और id का नाम है हमारी supposed to be display और display पर जाके जैसी click कर रही है यहाँ पर हमने display की spelling अलद लिखती display और inner html में जो भी print कराना है हुई हम लिख जैते हैं next change लिख दिया हमने यहाँ पर और इसके बाद जैसे ही refresh किया तो आपने note किया कि जो वहाँ पर लिखा हुआ था उसकी जगा पर यह replace कर दिया इससे हमें एक चीज़ सीखने को मिली कि हम किसी भी particular element को कैसे access कर सकते हैं कोई भी particular html element को कैसे access किया जा सकता है तो जो वहाँ पर जो भी text था उसको इसने replace कर दिया क्योंकि हमने यहाँ पर equal to लगाया था अगर हम इसके आगे plus का sign point को alternate कर देते तो refresh करने पर यहाँ पर 9 आ रहा है ठीक है और directly इसके उपर next.js लिखा वा रहा है तो आप नहीं दिखा कि किस थरीके से हमने इसको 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 इड़ किया अगर हम यहाँ पर plus equal लिख देते तो फिर क्या होता फिर देखिए hello के साथ next.js add हो गया इस sign का मकसद क्या हुआ यह assignment operator है जो हमने इस पर apply कर दिया plus equal का जिसमे उसने जो भी text था उसके साथ मजीद text को add कर दिया मतलब जो भी element की value थी वो अपनी जगा मोजूद रही words के साथ जो अगली value थी जो इसके साथ क्या कर दी append कर दी यह हमने assignment operator के साथ plus equal को use कर दिया अगर हम direct equal लगाते तो जो भी value हम लिख रहे थे वो ही सिर्फा आती और पिछली value को replace कर देता अच्छा इसी तरीके से अगर आप इसको किसी variable की value को दिखाना चाहते हैं तो वो भी आप possible है कर सकते हैं मिसाल के तोर पर हमने आप let करके variable declare कर दिया जिसमें हमने दिखाया for example assignment के साथ और इसके अंदर value डाल दी और sorry एक variable ले लिया supposed to be ptext के नाम से हमने एक variable ले लिया और उसमें एक value assign कर दी जो के हमने सिर्फ यह लिख दिया supposed to be we are learning js तो लिखने के बाद हमने 100 साब इक होना लगा है यह इसके अंदर text अड़ हो गया अब हम इसको इस id पे show कराना चाहरे हैं तो कैसे करेंगे same statement लेंगे और statement लेने के बाद हम यहाँ पे लिखेंगे और यहाँ पे उसका नाम लिखेंगे जो इसकी id है myp और myp लिखने के बाद inner html करके इसको आगे next करेंगे और इसके अंदर जो strings थे उसको पास कर रहे हैं ते double quotes के अंदर जो के अब variable है उसको directly यहाँ पे pass कर देंगे same method यहाँ पे apply होगा जो उसका text था replace हो जाएगा इस text के साथ अब अगर आप उसको भी concatenate करना चाहते हैं तो plus equal लगा देंगे और plus करेंगे तो वो text भी रहेगा और आपका text जो है उसके आगे यहाँ पर add हो जाएगा इस तरीके से तो अगर आप उसके साथ आगे add करना चाहते हैं तो plus equal लगाईए अगर सिर्फ उसके assign करना चाहते हैं तो इस तरीके से आप उसको कर सकते हैं तो इस तरह आप कोई भी element को document.by get element id access कर सकते हैं JavaScript के जरीए HTML का क्रीके